एक तरफ राम मंदिल की बुनियाद रखी जा रही है तो वहीं दूसरी तरफ अयोधिया मज़ित का भी तयारी शुरू हो रही है इस मेटिंग में इंडो इसलामिक कल्चरल फॉंडिशन ट्रस्ट के सभी मेंबर्स मौझूद थे और उन्हीं ने मज़ित का नफशा पास कर दिया है मज़ित के नफशे के साथ उसका डिजिटल वीडियो भी सामने आया वो सारी तसावीर भी सामने आ गई कि कैसे होगा ये आयोदियों में पांच एकर का मज़ित इसका नाम बाबरे मज़ित नहीं बलकर धनिकपूर ही होगा क्योंकि ये मंदिर से तकरीबं 20 किलो मिटर दो धनिकपूर जिला में बन रहा है इसलिए इस मज़ित का नाम भी इसी जिला के नाम से रखा गया है और ना कोई इसमें गुंबत का नफशा आएगा मज़िद के पीछे एक हस्पिटाल भी होगा ये मज़िद दुनिया के बहतरी मज़िदों में से एक होगी 26 जनुरी को इसका बुनियाद रखा जाएगा